दोस्तों, आप सभी के लिए खुशखबरी है, ना ही आपको अस्पताल जाना पड़ेगा, ना ही सर्जरी के लिए जाना पड़ेगा। अपने घर बैठकर आप बड़े से बड़े बीमारियों का इलाज ACUPRESSURE, होम आयुर्वेदा एवं एक्सरसाइज से आप कर सकेंगे। डॉक्टर दरवेश जी ने दो साल की कड़ी मेहनत के बाद इक्यावन बीमारियों के साथ 26 घंटे की होम ट्रीटमेंट एवं ट्रेनिंग आठ DVDs एवं चौसठ जीबी का पेनड्राइव के माध्यम से ऑनलाइन अमेज़न पर खरीदने के लिए उपलब्ध है। My health in my hand English एवं हिंदी किताब इक्यावन तथा 101 बीमारियों के इलाज के साथ ऑनलाइन अमेज़न पर उपलब्ध है। दोस्तों, अब आप बिना दवाई के, बिना अस्पताल जाए घर बैठे अपना इलाज खुद करिए। डायरेक्टली किताब, DVDs तथा पेन ड्राइव पाने के लिए व्हाट्सएप करें इस नंबर पे double eight two double six seven six three zero three. धन्यवाद।
दोस्तों, मैं डॉक्टर दरबेश आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel freedom from hospital में। दोस्तों, लॉकडाउन का टाइम है, हम लोग सारे घर बैठे हैं। इस समय में ना हम ब्यूटी पार्लर जा पा रहे हैं, ना अपने फेस वगैरह का केयर ले पाते हैं। तो दोस्तों, जानते हैं आज कुछ घरेलू उपचार अपने फेस को बचाने के लिए और फेस में नई जीवन ताजगीपन लाने के लिए। दोस्तों, तो आज मैं जो आपको टिप्स देने वाला हूं दोस्तों, वो है जो रोज है यानी गुलाब है, गुलाब उसकी जो पंखुड़ियाँ होती है उसका इस्तेमाल हम लोग कैसे करें और उससे फेस पैक दोस्तों कैसे बनाएं। तो गुलाब के फूलों से तैयार गुलाब जल हमारे त्वचा की रंगत निखारने में जिस तरह मदद करती है, ठीक उसी तरह से गुलाब की पंखुड़ियों से तैयार फेस मास्क भी हमारे स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। गुलाब के फूलों की पंखुड़ियाँ से तैयार किया गया फेस मास्क आपके चेहरे को गुलाब की तरह कोमल और सुंदर बनाने का काम करता है। उस फूल की खुशबू जितना हमारे मन को लुभाती है, उतना ही उपयोगी है फूल हमारे त्वचा के लिए। यहाँ जानेंगे आज हम दोस्तों गुलाब के फूल की पंखुड़ियों से कौन सी वो चीज़ें हम एक्सट्रैक्ट कर सकें, कौन सी वो खूबियाँ ले सकें जिससे कि हम अपने त्वचा को और जीवंत बना सकें और जवां बना सकें और बेहतर बना सकें। दोस्तों, गुलाब की पंखुड़ियों के गुण के बारे में दोस्तों पहले आपको जानकारी देता हूं। आपको जानकर हैरानी होगी दोस्तों कि बेहद नाजुक गुलाब की इन पत्तियों में कितने ऐसे गुण मौजूद हैं जो न केवल स्किन को सुंदर बनाए रखने के लिए काम करते हैं, बल्कि त्वचा संबंधी कई बीमारी, कई विकार को दोस्तों दूर भी करते हैं। गुलाब की पंखुड़ियां विटामिन से दोस्तों काफी भरपूर होता है। इनमें विटामिन सी, विटामिन बी और विटामिन के पाए जाते हैं। ये स्किन के डैमेज सेल्स को रिपेयर करके उन्हें यूथफुल बनाए रखने में दोस्तों मदद करते हैं। गुलाब की पंखुड़ियां एंटीऑक्सीडेंट से भी दोस्तों भरपूर होता है। यह धूप, धूल और पॉल्यूशन के कारण त्वचा को हुए नुकसान की भरपाई करने में भी दोस्तों जबरदस्त कारगर है और जबरदस्त काम भी दोस्तों करता है। त्वचा की रंगत निखारने के लिए इसका जबरदस्त दोस्तों इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर आप इसका रेगुलर दोस्तों इस्तेमाल करते हो तो यह त्वचा का कालापन दूर करता है, डार्क सर्कल को दूर करता है और पिंपल होने से भी दोस्तों रोकता है। गुलाब की पंखुड़ियां में इतनी ज़्यादा एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज है दोस्तों कि अगर आप इसको रोजाना इस्तेमाल करोगे तो आपको किसी भी तरीके का artificial face pack, face mask, ये सब चीज़ों की दोस्तों ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं आज आपको बताऊंगा कैसे आप इसको तैयार करोगे और इस्तेमाल भी करोगे। यानी अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप कैसे इस्तेमाल करोगे, अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप कैसे इस्तेमाल करोगे, और अगर ये मिक्स्ड है तो दोस्तों इसका कैसे तैयार करोगे फेस मास्क। आप चाहें तो बाजार से भी तैयार रोज पाउडर या रोज फेस पैक लगा सकते हैं, लेकिन हमेशा याद रखिए दोस्तों, बेहतर यही होगा अगर आप घर में ही इस पैक को तैयार कर पाएं। ऐसा करने से यह पूरी तरह से ऑर्गेनिक होगा और आपको नेचुरल ब्यूटी दोस्तों देगा। इसलिए हमेशा कोशिश करें घर में बनाए हो, थोड़ा सा मेहनत करने की बात है, जो आप घर में नेचुरली तैयार कर सकते हो। और ये आपको दोस्तों इतना फायदा देगा कि बाहर का जो चीज़ें हैं, जो आर्टिफिशियल चीज़ें, उसके नुकसान से भी बचाएगा और पैसे खर्च भी आपका रोकेगा। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करनी है, 40-50 पंखुड़ियों को आप दूध और गुलाब जल के साथ मिला के इसका पेस्ट बना लें और उसको एक चम्मच शहद के साथ मिक्स कर लें। अब आपका ये फेस पैक दोस्तों तैयार हो गया। इसके बाद तैयार किया गया फेस पैक को चेहरे पर आप आराम आराम से लगाइए और 20 मिनट के लिए ऐसे लगा रहने दें। इसके बाद गुनगुने पानी से दोस्तों चेहरा धो लें। यह मास्क खास तौर पर ड्राई स्किन वालों के लिए दोस्तों है। यह पैक आपकी त्वचा की थकान को भी दोस्तों दूर करेगा, बढ़ती उम्र का असर दिखने से भी ये रोकता है दोस्तों। इसलिए आप सोच लीजिए कि अगर 35 के ऊपर आप हो तो आप इसका भरपूर इस्तेमाल कर सकते हो, यानी वीकली कम से कम 3 बार भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप क्या करो दोस्तों, शहद की जगह 1 चम्मच दही के साथ गुलाब की पकड़ियों के पेस्ट को मिक्स कर लें। इसमें ज़रूरत के हिसाब से बेसन भी दोस्तों मिला सकते हो। फिर इसे चेहरे पर आराम से लगाएं। करीबन 20 मिनट बाद आप इसको सादे पानी से दोस्तों धो लेना, यानी 20 मिनट आपको चेहरे में इसको लगाए रखना है, फिर उसको सादे पानी से दोस्तों धो लेनी है। उसके बाद अपना जो रेगुलर क्रीम वगैरह कर, लगाते हो उसको अप्लाई आप कर सकते हो, या फिर मैं जो आपको और नेचुरल जो चीज़ें बताया हूँ क्रीम वगैरह तैयार करने का, उसका भी दोस्तों आप इस्तेमाल कर सकते हो। इससे आपकी खूबसूरती भी बढ़ेगी और आपको ताज़ापन भी अपने चेहरे में महसूस होगा। ये तो इंस्टेंट आपको करोगे तो आपको तुरंत इसका रिजल्ट दोस्तों मिलेगा, आप करके देख लीजिए। अगर आपका जो स्किन है वो मिक्स्ड, थोड़ा ऑयली और थोड़ा ड्राई, इस तरीके का अगर स्किन है तो आप इसमें क्या करिए ना, गुलाब की पंखुड़ियों के पेस्ट को एलोवेरा के जेल में अच्छी तरह से दोस्तों मिक्स कर लें। तैयार पेस्ट को 15 से 20 मिनट अपने चेहरे में और गर्दन ये सब में लगा लीजिए। वो जो दोनों पेस्ट भी बताए हूँ ड्राई और ऑयली के लिए भी, उसका भी इस्तेमाल आप गर्दन वगैरह में भी दोस्तों इस्तेमाल कर सकते हो। इसके बाद ताज़े पानी से चेहरे को आराम से धो लें और एक हफ्ता अगर दोस्तों करोगे तो आपको फ़र्क दिखने लगेगा दोस्तों। इसके साथ साथ हेल्दी फूड लें, पानी हर घंटे में एक गिलास लें, और ख़ास करके अभी जैसे गर्मी का समय है, आप नारियल का पानी दोस्तों आ, कोशिश करें हर रोज़ एक गिलास पीने के लिए, अगर मिल जाता है, अवेलेबल हो जाता है, अदरवाइज अल्टरनेटिव डे करके भी आप ले सकते हो। दूसरा, अगर आपको ताज़ा नारियल का पानी मिल जाता है और मॉर्निंग के टाइम में अर्ली मॉर्निंग मिल जाता है, तो आप जैसे सुबह उठते हो बिस्तर से, उस ताज़े नारियल के पानी से दोस्तों चेहरा और गले को आप धोएं, साफ करें उससे, और उसमें कोई दूसरा पानी एक घंटे तक ना लगाएं। आप देखोगे दोस्तों ऐसी खूबसूरती आपको इस गर्मी में मिलेगी, ना आपको पिंपल्स रहेगा, ना आपका कालापन रहेगा, ना धब्बा रहेगा, ना पिगमेंटेशन होगी दोस्तों। अगर पिगमेंटेशन वगैरह है वो धीरे धीरे ख़त्म होते जाएगी। और इसी नारियल के पानी को दोस्तों एल्बो वगैरह में भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, तो ये कालापन भी दूर करेगा और आपको ताजगी भी देगा। तो मैं ये टिप्स को भी दोस्तों इसमें ऐड कर रहा हूं। बस आपको करना है, जितना आर्टिफिशियल चीज़ों से हम दूर रहेंगे, अस्पताल से भी दूर रहेंगे, मेडिसिन से दूर रहेंगे। हाँ, ये बात तो जरूर कहना चाहूँगा, जितना दवाई खाओगे, चाहे आप पेन किलर खाओ, चाहे एंटीबायोटिक खाओ, चाहे एंटी इन्फ्लेमेटरी खाओ, चाहे अलग अलग कारण से मेडिसिन लो, डायबिटीज़ के लिए लोगे, ब्लड प्रेशर के लिए लोगे, तो ये सबसे भी दोस्तों याद रखो आपका स्किन तो खराब होता ही होता है, क्योंकि अल्टीमेटली हमारा जो स्किन है वो रिफ्लेक्ट करता है हमारे अंदर का हालत क्या है, यानी एक दर्पण के तरह, एक मिरर के तरह दोस्तों काम करता है। तो आपका फर्ज बनता है कि इंटरनली भी आप योगा वगैरह करो, पानी वगैरह सफिशिएंट इंटेक करो और टाइम में खाना खाओ, एक्सरसाइज करो, वर्कआउट करो, मॉर्निंग वॉक करो, इवनिंग मेडिटेशन वगैरह करो, रात को डिनर के बाद थोड़ा सा टहलना शुरू कर दो। आप देखोगे टाइम टेबल अगर मेंटेन कर लोगे, स्ट्रेस फ्री रहोगे, एंग्जाइटी फ्री रहोगे दोस्तों, तो खूबसूरती ऐसे ही आपको मिल जाएगी। ये एक्स्ट्रा चीज़ें जो बता रहा हूँ ये आपको एडिशनल बेनिफिट देगा और बाजार के चीज़ों से, मार्केट की चीज़ों से आपको दोस्तों बचाएगा। तो एक तरह से हमने केमिकल से बचेंगे और अच्छा ज़िंदगी जिएंगे। आप जीवन को अच्छा जियो और ये जो लॉकडाउन का टाइम है इसको घर में ही बिताएं, बाहर ना निकलो, और भगवान करे सब समय के हिसाब से ठीक हो जाएगा और हम फिर जो नॉर्मल ज़िंदगी जी रहे थे वो जिएंगे। आप याद रखिए जब ये सारा सिचुएशन ठीक भी हो जाए तब भी आपको जो आज मैं फेस मास्क के बारे में आपको बताया हूँ इसको आप अमल में रखें और आप देखोगे महीना महीना अगर इसका इस्तेमाल आप कंटिन्यूटी में रख के करते हो तो गर्मी का टाइम पूरा निकलेगा और आपका चेहरा भी खूबसूरत हो जाएगा। जिन्हें भी लाभ होता है दोस्तों कमेंट बॉक्स में आके जरूर डालें और उम्मीद करता हूं आप लोग इसको शेयर भी करोगे अपने यार दोस्त के बीच में अगर आपको अच्छा लगा तो। तो यहीं पे हम इस वीडियो को समाप्त करते हैं। फिर एक नई एपिसोड के साथ, कुछ अच्छी जानकारी के साथ, अच्छा हेल्थ और अच्छे ब्यूटी टिप्स के साथ डॉक्टर दरबेश आपका दोस्त, आपका हमसफर हाजिर होगा। जय हिंद, जय भारत।